Hello champions, welcome back to let's score 100। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे ऐसी तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट सीक्रेट्स शेयर करने वाला हूं जिसको जानने के बाद आप geography के मैप में फुल मार्क्स ला सकते हैं, वो भी बिना सारे चैप्टर्स का map work किए। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ आगे आने वाले एट मिनट्स में जो भी सीक्रेट्स, थ्री, थ्री सीक्रेट्स, जो भी सीक्रेट्स मैं आपसे शेयर करूंगा, अगर आप उनको अपनी तैयारी में अप्लाई करेंगे तो you will definitely get full marks in geography map. तो आइए इसी के साथ शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज हम लोग जो geography के मैप में टेकअप करने वाले चैप्टर हैं वो है हमारा manufacturing industries. इसके अलावा जो हमारे थ्री सीक्रेट्स हैं उसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए, ये रहा हमारा दोस्तों पहला, जैसा कि आप जानते हैं कि जो हमारा manufacturing industries वाला चैप्टर है उसमें तीन इंपॉर्टेंट map work आएंगे। पहला कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज, दूसरा हमारा आएगा आयरन एंड स्टील प्लांट, तीसरा आएगा software technology parks. ये आप लोग ऑलरेडी जानते हैं, सीबीएसई ने अपने सिलेबस में इशू किया हुआ है, राइट now. तो आज की इस वीडियो में सबसे पहले हम करेंगे कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज। दोस्तों जहां तक कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज की बात है, केवल फाइव कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज के सेंटर्स आ रहे हैं। अब जो मैं आपसे शेयर करने वाला हूं वो सीक्रेट का ही पार्ट है, सीक्रेट का ही हिस्सा है, इसलिए please pay close attention to it. आप लोग ध्यान दीजिए, टोटल फाइव है। फाइव में देखिए मुंबई एंड सूरत, ये दोनों वेस्ट इंडिया के स्टेट्स हैं, वेस्ट इंडिया के। उसके बाद इंदौर एंड कानपुर, ये नॉर्थ इंडिया के स्टेट्स हो गया, नॉर्थ में हो गया। और कोयम्बटूर हो गया साउथ इंडिया का स्टेट। बेसिकली ये साउथ इंडिया में बेस्ड क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है, name a South Indian, name a cotton textile industry based in South India. तो साउथ इंडिया में जो कॉटन टेक्सटाइल बेस्ड है वो है तो ढेर सारी, लेकिन हमारे सिलेबस में केवल एक है, तो इस साल डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएंगे, इसलिए मैंने इस तरीके से आपको बताया। चलिए अब ध्यान दीजिए, सबसे पहले हम इनकी प्लॉटिंग सीखेंगे। तो हम शुरू करेंगे उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश कानपुर, ध्यान से आप लोग देखिए, ये देखिए उत्तर प्रदेश है हमारा, बहुत ध्यान से देखिए, मैं आपको गारंटी देता हूं अगर आपने ध्यान से देखा, मैं ऐसा समझा दूंगा कि जैसे ही ब्लैंक पॉलिटिकल मैप आपके सामने आएगा, खड़ा खड़ा पहचान लोगे कहां पे है कानपुर, कहां पे है सूरत, कहां पे है इंदौर और कहां पे है Coimbatore. So please pay close attention to it. ये हो गया हमारा उत्तर प्रदेश, ध्यान दीजिए, राइट। और ये हो गया हमारा मध्य प्रदेश, ठीक है। अब देखिए अगर आप उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बॉर्डर को देखें तो आप ये एरिया देख पा रहे होंगे, राइट। ये जो उठा हुआ एरिया है, ये जो उठा हुआ एरिया, ठीक इसी के ऊपर आप फोर टू फाइव मिलीमीटर नाप करके यहाँ पर निशान लगा दिए, लगा दीजिए। ये हो गया आपका कानपुर, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का हो गया कानपुर। कानपुर के लिए मैं केवल के लिखूंगा। दूसरा है हमारा इंदौर, अब ध्यान दीजिए ये है हमारा मध्य प्रदेश, राइट। अगर आप मध्य प्रदेश के मैप को ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे तो अब ये वाला एरिया देखें, ये वाला एरिया, राइट।
अब ध्यान से देखिए, ये हमारा महाराष्ट्र है, ये हमारा मध्य प्रदेश है, राइट। तो इस एरिया के देखिए यहाँ पे एक यू बन रहा है, राइट। जहां पे यू बनना है, यू बनना शुरू हुआ, यू बनना कहां से शुरू हुआ, यहां से शुरू हुआ, राइट। अब यहीं से इसी के 4 मिलीमीटर ऊपर, ध्यान दीजिए 4 मिलीमीटर ऊपर आप लगा दीजिए, ये कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश का इंदौर, ये रहा आपका, राइट। नेक्स्ट है हमारा, हमारा यूपी का हो गया, मध्य प्रदेश का हो गया। दूसरा अब वेस्ट इंडिया के सूरत में है, ध्यान दीजिए सूरत कहाँ है, गुजरात में, ध्यान दीजिए। ये देखिए एरिया, ये एरिया जहां पे उल्टा सी बन रहा है, और दूसरा ये देखिए ये अपना महाराष्ट्र और गुजरात, महाराष्ट्र और गुजरात के बॉर्डर पे आपको ये एरिया दिखेगा, आप लोग ध्यान दीजिए, ये एरिया जहां पे ये, ये बना हुआ है, है ना, ठीक है। अब यहां पे लगा दीजिए निशान, ये रहा अपना सूरत जो कि गुजरात में है, सूरत के लिए मैं एस लिख रहा हूं। दूसरा मुंबई, दोस्तों आप लोग मुंबई जानते ही हो, ये रहा मुंबई, कॉटन टेक्सटाइल का, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का सेंटर, ये हो गया मुंबई। दूसरा है अपना कोयम्बटूर जो कि तमिलनाडु में है, बहुत ध्यान से देखिए, ये देखिए अपना केरला है और ये है अपना तमिलनाडु, बहुत ध्यान से देखिए, बहुत अच्छी ट्रिक बताऊंगा जिसको जाने के बाद आप लोग आसानी से लोकेट कर पाएंगे। अब इसमें कोयम्बटूर देखना है हमें, अगर आप इस केरला और तमिलनाडु के बॉर्डर से यहाँ पे नीचे उतरिए तो आप देखेंगे यहाँ पे एल बनता हुआ दिखाई देगा, ध्यान से देखें तो एल बनता दिखाई, जहां पे एल बनना शुरू हुआ है, यानी एल बनना यहां से शुरू हुआ है, ठीक इसी के ऊपर लगा दीजिए, ये हो गया आपका कोयम्बटूर जो कि तमिलनाडु में है, जो कि के से शुरू होगा, राइट। तो ये हो गया हमारा कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री के 5 सेंटर्स हैं, जो कि एक साउथ इंडिया में है और एक नॉर्थ में है, कानपुर में, एक सेंट्रल इंडिया मान सकते हैं आप, मध्य प्रदेश में। तो क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है, cotton textile industry based in north India, तो कानपुर हो जाएगा। Cotton textile industry based in central India, Madhya Pradesh हो जाएगा। और वेस्ट में अपने दो ही, दो हैं ही, गुजरात का सूर, अ, गुजरात में सूरत है और महाराष्ट्र में मत-, अ, महाराष्ट्र में अपना मुंबई है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप प्लीज क्लोज अटेंशन पे करिए, यू विल डेफिनेटली बेनिफिट। अब आप देखें यहाँ पे ऑलरेडी सॉल्व्ड है, अगर आप इसे चाहें तो आप देख सकते हैं, मतलब कौन सा कॉटन टेक्सटाइल का इंडस्ट्री किस स्टेट में है वो जाना बहुत ही जरूरी हो गया है, क्योंकि मैप में क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं आ रहे हैं। Now we are going to take up this one, iron and steel plants. देखिए जहां तक आयरन एंड स्टील प्लांट्स की बात है वो टोटल 6 है, 5 एंड 1 6, राइट। अब आइए देखते हैं, ध्यान दीजिए, ये जहां तक दुर्गापुर की बात है ये ईस्ट इंडिया में है, बोकारो और जमशेदपुर भी हमारा ईस्ट इंडिया है, यानी 3 आयरन एंड स्टील प्लांट्स हमारे ईस्ट इंडिया में है, राइट। उसके बाद सेंट्रल इंडिया में केवल एक, तो इस पर भी क्वेश्चन बन सकता है, iron and steel industry based in central India, तो भिलाई है जो कि छत्तीसगढ़ में है। उसके बाद साउथ में हमारी दो हैं, एक कर्नाटका में, एक सलेम में। ये जो मैं कैटेगराइजेशन बना रहा हूं ये आपके लिए हाईली यूजफुल है, प्लीज आप पे अटेंशन कीजिए। इसके लिए मैं, अच्छा मैं अपने मन से नहीं बोल रहा हूं, इसके लिए सबूत भी है। आगे आने वाले स्लाइड में मैं दिखाऊंगा कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, मैं इस तरीके से क्यों पढ़ा रहा हूं, सीधा सीधा क्यों नहीं बत-, बता रहा हूं, सीधा सीधा मैं क्यों प्लॉट नहीं कर रहा हूं। चलिए आगे देखते हैं, पहले इनकी प्लॉटिंग सीखते हैं। प्लीज आप अटेंशन पे कीजिए।
मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपके दिमाग में मैं रख दूंगा, जैसे ही पॉलिटिकल मैप आप देखेंगे, जैसे ही पॉलिटिकल ब्लैंक पॉलिटिकल मैप आपके सामने आएगा, आप खटाक से पहचान जाएंगे कि कहां पे सलेम है या कहां पे दुर्गापुर है। फॉर एग्जांपल आइए दिखाता हूं दुर्गापुर कहां पे, बहुत ध्यान से देखिए। देखिए दोस्तों, यह है अपना वेस्ट, यह है अपना वेस्ट बंगाल और यह है अपना बांग्लादेश, राइट। अब इसमें ध्यान से देखना है, अगर आप देखें ये वेस्ट, ये बांग्लादेश का बॉर्डर है, बांग्लादेश एंड वेस्ट बंगाल का बॉर्डर है। यहां अगर आप ध्यान देंगे, देखिए यहां पे एक उल्टा सी बन रहा है, उल्टा सी बन रहा है और फिर सी, सीधा सी बन रहा है, राइट। यहीं पे है आपका दुर्गापुर, जहां पे सीधा सी बन रहा है, राइट, जहां पे सीधा सी बन रहा है उसी से लेफ्ट हैंड, लेफ्ट हैंड यानी इधर लेफ्ट हैंड में थ्री मिलीमीटर आ जाइए और इसे सर्कल बना दीजिए। ये हो गया वेस्ट बंगाल का दुर्गापुर, हो गया आपका। उसके बाद हमारा जब देखिए, उसके बाद हमारा बोकारो और जमशेदपुर है, और आप लोग जानते हैं बोकारो और जमशेदपुर दोनों कहाँ है, झारखंड में, और ये रहा हमारा झारखंड। बहुत ध्यान से देखिए, ऐसा बता दूंगा दिमाग में छप जाएगा बिना किसी मेहनत के, ट्रिक से है ये, आप लोग कर पाएंगे। अब देखिए मैं आपको बोकारो जमशेदपुर को पहचानने का ऐसा तरीका बताऊंगा कि आप कभी नहीं भूलेंगे। देखिए ये हमारा झारखंड, झारखंड में बोकारो, ये वाला एरिया दिख रहा है, ये देखिए ये जो वेस्ट बंगाल का एरिया जो छत्तीसगढ़ की तरफ गया हुआ है, है ना। अब देखिए इस एरिया पर अगर आप ध्यान दें तो देखिए जहां एकदम किनारे पे ये रहा आपका बोकारो, ये रहा आपका बोकारो स्टील प्लांट जो कि झारखंड में है। उसके बाद जमशेदपुर दिखाता हूं। जमशेदपुर के लिए देखो ये वाला एरिया आप लोग ध्यान दें, ये वाला एरिया अगर आप ध्यान देंगे, राइट, इस वाले एरिया के, उसके बाद आप यहां ध्यान दीजिए, ये वाला, ये वाला पर्टिकुलर एरिया जहां से शुरू हुआ है, है ना, तो ये देखिए रहा आपका जमशेदपुर। बेसिकली ये हो गया अपना बोकारो और ये हो गया अपना जमशेदपुर। एक्चुअली झारखंड में जमशेदपुर के लिए मैं जे लिख रहा हूं, झारखंड में दो आयरन एंड स्टील प्लांट्स हैं, एक बोकारो और दूसरा जमशेदपुर। आइए तीसरा देखते हैं, तीसरा भिलाई। भिलाई ये देखिए, ये अपना छत्तीसगढ़ है, अपना महाराष्ट्र है, ध्यान दीजिए दोस्तों। अब देखिए छत्तीसगढ़ है और ये अपना महाराष्ट्र है। अब अगर हम इसके बॉर्डर पे जाएं, देखो छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र के बॉर्डर पे, जैसे ही बॉर्डर पे जाते हैं तो ऐसे आपको सी दिखेगा, राइट, ध्यान देंगे सी आपको दिख जाएगा। जहां पे सी दिखता है, सी के राइट हैंड में यानी इधर आप केवल तीन मिलीमीटर जाइए और यहां पे सर्कल बना दीजिए, ये हो गया आपका भिलाई जो कि छत्तीसगढ़ में है, right, iron and steel plant है। उसके बाद साउथ इंडिया कर्नाटक में दोस्तों ध्यान दीजिए, ये हो गया आपका स्टेट ऑफ कर्नाटका और ये हो गया आपका आंध्र प्रदेश, राइट। अब देखिए यहीं पे है आपका विजयनगर जो कि कर्नाटका में आयरन एंड स्टील प्लांट से, ध्यान दीजिए अगर आप इसके बॉर्डर पे चलें, देखिए ये बॉर्डर है आंध्र प्रदेश और कर्नाटका का, बॉर्डर से चलें तो आप यहां देखेंगे उल्टा सी बन रहा है, उल्टा सी, ये देखिए उल्टा सी बन गया, राइट। जहां से उल्टा सी बनना शुरू हुआ वहीं पे आप केवल टू मिलीमीटर लेफ्ट हैंड में चले आइए और यहां पे सर्कल बना दीजिए, ये हो गया आपका विजयनगर जो कि कर्नाटका में है, आयरन एंड स्टील प्लांट। अगला है हमारा कौन सा, सलेम। सलेम जो है तमिलनाडु में है, आयरन एंड स्टील प्लांट। इसको पहचानने का बहुत ही आसान तरीका है, अगेन आप तमिलनाडु में चले आइए, राइट, और तमिलनाडु, आपको तमिलनाडु और कर्नाटका के बॉर्डर को ध्यान में रखना है। अब ध्यान दीजिए, बेसिकली स्पेशली ये वाला एरिया।
तमिलनाडु और कर्नाटका का ये वाला एरिया, राइट, ये वाला एरिया देखिए, उस इस वाले एरिया में भी आप स्पेशली इस एरिया को देखिए, ये ये वाला हिस्सा, राइट, इसी के ठीक नीचे, ये देखो पैरेलल नहीं जाना, इसी के ठीक नीचे ये रहा सलेम, राइट। ये जो एरिया दिख रहा है कर्नाटका का, कर्नाटका जो एरिया दिख रहा है, बस इसी के नीचे लगा दिए, हो गया आपका सलेम, राइट, सलेम हो गया, ये हो गया अपना आयरन और स्टील प्लांट। तो बेसिकली फाइव फाइव अपने कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री आ रहा है, सिक्स आपके आयरन एंड स्टील प्लांट्स आ रहे हैं, उसके बाद आ रहा है software technology parks. दोस्तों software technology parks जो हमारे इंडिया के हैं, जो हमारे सीबीएसई के सिलेबस में है, उसमें मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां भी मैंने बहुत अच्छे तरीके से समझाया है। अगर आप ध्यान से सुनेंगे और जो मैंने लोकेट करना जैसे सिखाया कि फोर मिलीमीटर इधर चले जाइए, थ्री मिलीमीटर इधर चले जाइए, जहाँ पे सी बनाया, जहाँ पे एल बनाया, इसी तरह की ट्रिक मैंने उसमें भी बताई है। एक बार अगर आप ध्यान से देख करके प्रैक्टिस कर लेना, आई गारंटी यू कि आप जैसे ही ब्लैंक पॉलिटिकल मैप आएगा आपको तुरंत वो एरिया दिखने लगेंगे। लेकिन आपको एक बार, केवल दो बार प्रैक्टिस करिए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now it's time for the secret number one to be revealed. ये तो सॉल्यूशन है, आप लोग देख लीजिएगा आयरन एंड स्टील प्लांट का, है ना। वैसे आप वीडियो को पॉज करके भी आप लोग जो मैंने लोकेशन लोकेट करना सिखाया उसको आप लोग कर सकते हैं। और अब देखिए सीक्रेट नंबर वन, मैं डायरेक्टली सीक्रेट रिवील नहीं कर सकता, आ, मतलब नहीं, आप लोग खुद समझ जाएंगे, बस थर्टी सेकंड का टाइम दीजिए। जैसे देखिए ये बोर्ड का क्वेश्चन पेपर है, ये बोर्ड का क्वेश्चन पेपर है दो साल का। बेसिकली मैंने आ, केवल फोर इयर्स का लिया है, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती, लेकिन मैंने टेन इयर्स के क्वेश्चन पेपर की एनालिसिस करी और मैंने देखा कि देखते हैं सीक्रेट है ये। देखिए अगर आप इस क्वेश्चन को देखें, भिलाई, भिलाई क्या है, आयरन एंड स्टील प्लांट से। उसके बाद इंदौर क्या है, इंदौर क्या है, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है। उसके बाद आप यहाँ पर आ जाइए, नोएडा software technology park. ये ये तीनों क्वेश्चन कहाँ से हैं, ये मैन्युफैक्चरिंग वाले चैप्टर हैं, manufacturing industry से हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला दिखाता हूँ आप लोगों को। अब देखिए अगला मैं आ गया। अब देखिए आप लोग दो बोर्ड के क्वेश्चन पेपर हो गए, ये कंटिन्यू ईयर के हैं प्रीवियस क्वेश्चन पेपर। अब देखिए अगला देख लीजिए, Hyderabad software technology park. Basically software technology park तो है, पहले हैदराबाद था, लेकिन आप लोगों के लिए सीबीएसई ने आसान बना दिया है, कम कर दिया है। उसके बाद अगला देखिए Pune, Pune software technology park. Basically secret number one is this, आपको manufacturing industry से एक क्वेश्चन हर साल मिलता है बोर्ड के पेपर को। मैंने दस साल के क्वेश्चन पेपर की एनालिसिस की है, अगर आप भी चाहें तो आप भी देख लीजिए। यानी आपको सीक्रेट नंबर वन यही है कि आपको manufacturing industry के तीनों मैप आपको करके ही जाने हैं, क्योंकि इसमें से एक नंबर का आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now it's time for the secret number two to be revealed. Secret number two, सीक्रेट नंबर टू को बताने से पहले अब देखिए, जैसे कि सीबीएसई ने एक सैंपल इस साल के आपके 2024 बोर्ड के लिए सीबीएसई ने एक सैंपल पेपर इशू किया था, उसके बाद दो एडिशनल क्वेश्चन पेपर्स, दो एडिशनल प्रैक्टिस सेट्स इशू किए थे। अब इसको देखिए, ये ये उसी का हिस्सा है, देखिए 2023-24 के लिए है ये सैंपल क्वेश्चन पेपर जो आई थिंक अप्रैल में रिलीज हुआ था। अब देखिए, अब देखिए किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, ध्यान दीजिए, एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं फिर आप लोग खुद अंदाजा लगा लेंगे। A dam built on the river Sutlej, a software technology park in northern India, देखिए software technology park manufacturing industry chapter से आ गया। Southern most port on the east coast of India, a nuclear power plant in the state of Maharashtra. ठीक है, मतलब इससे क्या कंक्लूजन निकल रहा है? इससे कंक्लूजन ये निकल रहा है कि इस साल जो मैप के क्वेश्चन आएंगे वो डायरेक्ट नहीं आएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि अभी जो हम लोगों ने चैप्टर पढ़ा, ध्यान दीजिए, अभी जो हम लोगों ने चैप्टर पढ़ा, आप लोग ध्यान दीजिए, अभी हम लोगों ने जो चैप्टर पढ़ा दोनों का बताता हूं। जैसे इससे क्या क्वेश्चन आ सकता है, इसे इस तरह का क्वेश्चन आ सकता है, iron and steel an iron and steel plant based in central India which is Bhilai in Chhattisgarh, right. या इससे पहले जो हम लोगों ने पढ़ा उस पर क्या क्वेश्चन आ सकता है, इससे पहले हम लोगों ने जो पढ़ा उस पर क्या क्वेश्चन आ सकता है, इस पर क्वेश्चन आ सकता है ये ये रहा। जैसे पूछ सकता है कि a cotton textile a cotton textile industry centre in north India, north में केवल कानपुर है, अगर यह साउथ में पूछ लेगा तो कोयम्बटूर हो जाएगा, है ना, इस तरीके से। सेंट्रल में पूछ लेगा तो इंदौर हो जाएगा। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अभी जो मैं सीबीएसई ने जो additional two sets question paper issue किए हैं, एक तो सैंपल पेपर किया था, टू एडिशनल, उसको भी दिखाता हूं आपको। ये तो रहा अपना ये ये तो रहा पहला वाला सैंपल पेपर। अब दूसरा देखिए जो एडिशनल इशू किए थे, ये देखिए आपका एडिशनल है, एडिशनल प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर 2023-24 बोर्ड के लिए। अब देखिए इसमें भी a coal mine in Tamil Nadu, a dam built on river Chenab, direct question नहीं आ रहा है, right. A largest natural sea port located in Andhra Pradesh, Noida software technology park, ये वाला तो डायरेक्ट आ गया, राइट। अगला देखते हैं, ये देखिए, ये क्वेश्चन देखिए, a software technology park in Maharashtra, सीधे मुंबई नहीं दिया। A coal mine in Jharkhand, a sea port located in West Bengal. अब देखिए the tallest dam in India, यानी टेहरी ना देकर के क्या दे दिया, the tallest dam in India. तो इस साल जो मैप में क्वेश्चन आएंगे डायरेक्ट नहीं आएंगे, वो इसी तरह के क्वेश्चन आएंगे, आप इसके लिए तैयार रहिए। Secret number two, now secret number three, secret number three is this. जैसे मैंने बोला था कि आपको पूरा मैप पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, बिना पूरा पढ़े, यानी geography के चैप्टर में टोटल, geography के बुक में टोटल सेवन चैप्टर्स हैं, राइट, सेवन चैप्टर्स हैं, उसमें से उसमें से सबसे पहले ध्यान दीजिए, इसमें से ये तो आ ही नहीं रहा है, इससे फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ से map work नहीं आएगा, है ना। पहले हम उनको देखते हैं कौन से पढ़ने हैं। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं केवल चार चैप्टर पढ़ के चाहिए, आपको geography के मैप में फुल मार्क्स मिल जाएंगे, मेरी गारंटी है।
गारंटी इस बेस पे मैं दे रहा हूं, पिछले मैंने दस साल के क्वेश्चन पेपर को देखा है। इन चार को तैयार करके जाइए, आप डेफिनेटली फुल मार्क्स पाएंगे। अब आपको देखिए कौन कौन से पढ़ के जाना है, पहले उसकी चर्चा करते हैं कौन कौन से हमें पढ़ के जाना है। हमें पढ़ के जाना है, ध्यान दीजिए, chapter number seven, chapter number six, chapter number five and chapter number three. बस आप यही केवल चैप्टर, चार चैप्टर खूब अच्छे से पढ़ के जाइए, खूब बढ़िया प्रैक्टिस करके जाइए। You will definitely get three marks, three full marks in geography map. दोस्तों मैं इस तरह की यूजफुल वीडियो बनाता रहता हूं जिसकी हेल्प से आप लोग कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स पा सकें, राइट। और मैंने इसी तरह की एक बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो बनाई हुई है जिसमें मैंने CBSE BOARD के टॉपर की आंसर शीट की एनालिसिस की है, सो that आप लोग उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आप लोग जाकर के CBSE BOARD के टॉपर की उस आंसर शीट को देखिए। टॉपर्स ऐसा क्या अलग करते हैं जिससे उनको एसएसटी जैसे सब्जेक्ट में, मैथ्स तो समझ में आती है, एसएसटी जैसे सब्जेक्ट में हंड्रेड ऑन हंड्रेड मिल जाते हैं। तो आप भी जाएं देखें, कुछ ढेर सारे आ, जो टॉपर्स के सीक्रेट्स हैं वो उनकी एनालिसिस की गई, उनको रिवील किया है। आप भी उनको अपनाइए, अपनी आंसर राइटिंग का पार्ट बनाइए and you too can get full marks, right. दोस्तों, दोस्तों का हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। जो आपका सबसे खास दोस्त हो, आपको ये, आप ये वाली वीडियो उसके साथ जरूर शेयर करिए, सो that केवल चार चैप्टर पढ़ करके आपका दोस्त भी geography में फुल मार्क्स ला सके। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच।